गुड इवनिंग सभी दर्शकों का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। इस समय की सबसे बड़ी breaking news ये है कि विभिन्न किसान संगठनों के द्वारा 8 दिसंबर को भारत बंद का ऐलान किया गया है। साथ ही कई राजनीतिक पार्टियाँ भी इस भारत बंद को समर्थन दे रही हैं। तो अब प्रश्न ये होता है कि 8 दिसंबर को क्या बंद रहेगा, क्या खुला रहेगा, क्या-क्या सुविधाएँ मिल सकती हैं और क्या-क्या सुविधाएँ नहीं मिलेंगी, पब्लिक ट्रांसपोर्ट की स्थिति क्या होगी, आपको कहीं आना जाना होगा तो क्या होगा, ऑफिसेज में कैसे आप पहुँच पाएंगे, ऑफिसेज खुलेंगे या बंद रहेंगे, साथ ही साथ व्यापारी संगठनों का क्या कहना है इस संबंध में। तो ये सब बातें डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। और ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि क्या-क्या सुविधाएं आपके लिए अवेलेबल होंगी और क्या-क्या बंद रहेंगी, ताकि आप कल घर से निकलने से पहले आप ये डिसाइड कर लें कि आपको घर से बाहर निकलना है या नहीं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और अपने सभी साथियों को, ताकि सभी को जानकारी हो जाए और वो अपना सावधानी और सतर्कता बरतें। किसी भी बंद के दौरान सबसे बड़ी जो समस्या आती है वो है पब्लिक ट्रांसपोर्ट को लेकर। भारत बंद के दौरान दिल्ली वासियों को पब्लिक ट्रांसपोर्ट की बहुत बड़ी समस्या का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि दिल्ली की जो टैक्सी एसोसिएशन है उसने भी भारत बंद को अपना समर्थन दे दिया है। ये 7 दिसंबर आज की ही न्यूज़ है, चार सोलह पी एम। मोदी सरकार के नए कृषि कानूनों का विरोध कर रहे किसानों द्वारा 8 दिसंबर को बुलाए गए भारत बंद को Delhi taxi tourist transporters association ने अपना समर्थन दे दिया है। राष्ट्रीय राजधानी के ऑटो टैक्सी संगठनों ने फैसला लिया है कि वह इस भारत बंद में शामिल होंगे। हालांकि इस फैसले से राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली के लोगों के सामने एक बहुत बड़ी समस्या पब्लिक ट्रांसपोर्ट की खड़ी हो जाएगी। Delhi taxi tourist transporters association के अध्यक्ष ने कहा है कि सरकार किसानों की मांगों को अनसुना कर रही है। 11 दिन बीत चुके हैं, लेकिन भारत सरकार सिर्फ डेट पर डेट दे रही है, इसलिए हमने 8 तारीख को किसानों द्वारा भारत बंद का समर्थन किया है। इसका मतलब यह है कि दिल्ली में ऑटो और टैक्सी जो हैं वो कल 8 तारीख को बिल्कुल बंद रहेंगी। कहीं भी आपको टैक्सी या ऑटो की सुविधा नहीं मिलेगी।
किसान आंदोलन को समर्थन देते हुए टैक्सी एसोसिएशन के अध्यक्ष ने कहा कि सबसे पहले किसान हमारा अन्नदाता है। हमारी माँ हमें जन्म देती है, लेकिन किसान सर्दी, गर्मी, बरसात में मेहनत करके अनाज पैदा करता है, जिससे हम रोटी खाते हैं और हमें जीवन मिलता है। सरकार ने जो किसान पॉलिसी बनाई है, हम भी उसके खिलाफ हैं। उन्होंने आगे कहा कि दूसरा सबसे बड़ा कारण हम टैक्सी वालों के लिए सरकार काफ़ी समय से काले कानून बनाकर टैक्सी बस मालिकों और चालकों का शोषण कर रही है और उनको बर्बाद करने पर तुली है। ओला, उबर जैसी विदेशी और विदेशों से फंडिंग लेने वाली कंपनियों ने भारत के चालकों को गुलाम बना दिया है और हमारी मांगों पर भी भारत सरकार ने कभी ध्यान नहीं दिया है। बता दें कि इसके पहले रविवार को दिल्ली की टैक्सी और बसों के कई संगठनों ने सिंधु सीमा पहुंचकर किसानों का समर्थन किया है, तो टैक्सी यूनियन ने भी इस भारत बंद को समर्थन दिया है। आपको बता दें कि पिछले 11 दिनों से दिल्ली बॉर्डर पर प्रदर्शन कर रहे किसान संगठन और सरकार के बीच बातचीत से अब तक कोई ठोस नतीजा नहीं निकल पाया है। हालाँकि 9 दिसंबर को एक बार फिर किसान संगठनों और केंद्र सरकार के बीच बातचीत होगी, लेकिन उससे पहले किसान संगठनों ने भारत बंद का आह्वान करते हुए सभी लोगों से बंद में शामिल होने की अपील की है। तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि टैक्सी यूनियन वालों ने समर्थन दिया है, तो दिल्ली में ऑटो और टैक्सी मिलना तो बिल्कुल मुश्किल हो जाएगा। 8 दिसंबर को टैक्सी और बसें, प्राइवेट बसें, ये सब बंद रहेंगी। इसके अलावा किसान नेता बलदेव सिंह यादव ने कहा कि हमने 8 दिसंबर को भारत बंद का ऐलान किया है, जो कि सुबह से शुरू होकर देर शाम तक चलेगा। हड़ताल के दौरान दुकानें और व्यापार बंद रहेंगे। हालाँकि बंद के दौरान एंबुलेंस समेत दूसरी आपातकालीन सेवाएँ चालू रहेंगी। दुकानें और व्यापार बिल्कुल बंद रहेंगे। ऑटो और टैक्सी यूनियन द्वारा भारत बंद में एकजुट होने से दिल्ली वासियों को परेशानी हो सकती है। Delhi taxi tourist transporter association के अध्यक्ष संजय सम्राट ने एक बयान में कहा कि Delhi state taxi cooperative society और कौमी एकता वेलफेयर एसोसिएशन भी 8 दिसंबर को भारत बंद का समर्थन करेंगे। प्रमुख तौर पर ओला उबर के ड्राइवरों वाली सर्वोदय ड्राइवर एसोसिएशन भी समर्थन करेगी। भारत बंद के दौरान बैंकिंग सर्विसेज भी प्रभावित हो सकती हैं, क्योंकि कई बैंक यूनियनों द्वारा किसान आंदोलन के समर्थन की वजह से 8 दिसंबर को बैंकिंग सेवाएँ प्रभावित हो सकती हैं। इन यूनियनों ने सरकार से अनुरोध किया है कि जल्द से जल्द किसानों की समस्या को ख़त्म किया जाए। All India bank employee association ने एक बयान में कहा कि सरकार को आगे आकर किसानों की मांग पूरी करनी चाहिए।
All India Bank Officers Confederation, All India Bank Officer Officers Association और Indian National Bank Officers Congress ने सरकार से किसानों की समस्या दूर करने की अपील की है। ट्रेड यूनियन पंजाब के होटल और रेस्टोरेंट एसोसिएशन ने भी समर्थन दिया है। किसानों के समर्थन में Indian National Trade Union Congress, All India Trade Union Congress, Hind Mazdoor Sabha, Centre for Indian Trade Union, All India United Trade Union Centre, Trade Union Coordination Centre शामिल हैं। पंजाब के होटल और रेस्टोरेंट एसोसिएशन ने कहा है कि पहले से बुक की शादियों और बैंक्वेट को छोड़कर सभी होटल, रिसोर्ट्स और बार 10 8 दिसंबर को बंद रहेंगे। बात करें राजनीतिक पार्टियों की तो आम आदमी पार्टी ने भी कृषि कानूनों के विरोध में किसान संगठनों द्वारा 8 दिसंबर को बुलाए गए भारत बंद का समर्थन करने का ऐलान कर चुकी है। दिल्ली के मुख्यमंत्री और पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल ने रविवार को कहा कि देश भर में आप कार्यकर्ता राष्ट्रव्यापी हड़ताल का समर्थन करेंगे। उन्होंने सभी नागरिकों से किसानों का समर्थन करने की अपील की। अरविंद केजरीवाल ने ट्वीट किया, 8 दिसंबर को किसानों द्वारा किए गए भारत बंद के आह्वान का आम आदमी पार्टी पूरी तरह से समर्थन करती है। देश भर में आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता शांतिपूर्ण तरीके से इसका समर्थन करेंगे। सभी देशवासियों से अपील है कि सब लोग किसानों का साथ दें और इसमें हिस्सा लें। ऐसा कहना है आम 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 आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी का। आपको बता दें कि भारत बंद को लेकर विपक्ष भी लामबंद हो गया है। कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी, आरसीपी के प्रमुख शरद पवार, मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव सीताराम येचुरी, डीएमके के प्रमुख एमके स्टालिन और गुपकर घोषणा पत्र गठबंधन के अध्यक्ष फारूक अब्दुल्ला समेत प्रमुख विपक्षी नेताओं ने रविवार को एक संयुक्त बयान जारी कर किसान संगठनों द्वारा बुलाए गए भारत बंद कर का समर्थन किया और केंद्र पर प्रदर्शनकारियों की वैध मांगों को मानने के लिए दबाव बनाया। तो इस तरह से जो है आठ तारीख को भारत बंद के समय आपको बहुत ही सावधान रहना है। आपको जो आवश्यक व्यवस्था अपनी करनी है वो आज ही कर लीजिए। कल आप कोशिश करें कि आपको जो है घर से बाहर ना निकलना पड़े तो वो आपके लिए बेहतर रहेगा। तो ये थी आवश्यक जानकारी। इस वीडियो को अपने सभी साथियों को भी शेयर कर दीजिएगा ताकि उन्हें भी जानकारी हो जाए। Okay, thank you.